गुड मॉर्निंग बच्चों, कक्षा बारह की हिंदी में आपका स्वागत है। बच्चों, चलिए हम तुलसीदास जी द्वारा रचित पाठ कवितावली का अंश पढ़ते हैं। पहले हम कविता पढ़ देते हैं। किसी भी किसान कुल बनिक भिखारी बाट, चाकर चपल नट चोर चार चेटकी, पेट को पढ़त गुन गढ़त चढ़त गिरी, अटत गहन गन अहन अखेट की, ऊँचे नीचे करम धर्म अधर्म करी, पेट ही को पचत बेचत बेटा बेट की, तुलसी बुझाई राम घन श्याम हिते, आग बड़वा गीते बड़ी है आग पेट की। बच्चों, आप सबसे पहले इसका अर्थ देख लीजिए। किस भी मतलब धंधा या धंधा करने वाले से भी ले सकते हैं। बनिक व्यापारी, बनिया, भाट चारण, वे लोग जो किसी आश्रय किसी के आश्रय में रहकर कला का प्रदर्शन करते थे और उससे पारितोषिक पाते थे। चपल चंचल, चाकर घरेलू नौकर, चेटकी बाजीगर जादूगर, गुण गढ़त विभिन्न प्रकार की कलाएँ और विद्याएँ सीखना, अखेटकी शिकार, आखेटक शिकारी, अखेटकी शिकार, गहन गन घना जंगल, अहन पर्यायवाची है दिन का। गिर मतलब आप जानते ही हो पर्वत। तो देखिए इसका प्रसंग बता देते हैं। ये कविता गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित कवितावली के उत्तरकांड से ली गई है और आपके आपकी पुस्तक आरोह में संकलित है। ठीक है, चलिए कविता का अर्थ देखते हैं। किसी भी किसान कुल बनिक भिखारी बाट। तुलसीदास जी कहते हैं इस संसार में मजदूर वर्ग, किसान वर्ग, व्यापारी, भिखारी और घरेलू नौकर, चंचल नट, चोर और दूत तथा बाजीगर अपना पेट भरने के लिए अनेकों काम करते हैं।
बच्चों, ये उस समय की स्थिति का वर्णन है जब देश अकाल से जूझ रहा था। देश में अकाल पड़ा हुआ था, लोगों को के पास खाने को अन्न नहीं था। लोग अपनी पेट की भूख मिटाने के लिए कुछ भी करने को तैयार थे। ठीक है, और जो भी किसान मजदूर वर्ग कुछ भी करने को तैयार थे, भाट चारण ये भी कोई भी कर्म करने को तैयार थे, क्योंकि अकाल की स्थिति में सबका रोजगार ठप पड़ गया था। जैसे आज के समय में कोरोना महामारी से जूझते हुए बहुत सारे रोजगार ठप पड़ गए हैं, लोगों के पास पैसे का अभाव हो गया है, असुविधा हो गई है। छोटे छोटे नौकरी वाले, छोटे छोटे व्यापारी पैस आर्थिक स्थिति से, कमज़ोर आर्थिक स्थिति से जूझ रहे हैं। ऐसी ही स्थिति, इससे भयंकर स्थिति उस समय थी जब लोग पेट की आग बुझाने के लिए कोई भी काम करने को तैयार हो रहते थे और काम क्या, इस समय इनका विवेक भी नष्ट हो गया था। क्योंकि बच्चों, पेट की आग बहुत बड़ी होती है। ये जो पेट है, सारे पाप की जड़ ये पेट ही है। आपने वैसे भी सुना होगा कि भूखे भजन न हो तो मुरारी, तो भूखे पेट कोई कुछ नहीं कर सकता है। और व्यक्ति के लिए भोजन इतना ज़रूरी है। आप देखते होंगे कि किसी के यहाँ डेथ हो जाती है, मौत हो जाती है, कोई अपना मर जाता है और लोग इतने दुखी होते हैं, उसके बावजूद भी शमशान से आने के बाद जलपान करते हैं और कोई भी भूखा पेट नहीं रहता। तो यहाँ पर लोग पेट की आग में जल रहे हैं, उनके अंदर बड़वाग्नि, उनकी जठराग्नि प्रज्वलित हो रही है और वे इससे परेशान हैं। तो यहाँ पर धर्म, अधर्म, विवेक, ज्ञान, बुद्धिमानी, ये सारी बातें इस समय बेमानी सी हो गई हैं। तुलसीदास जी कहते हैं, किस भी मजदूर वर्ग, किसान, किसान वर्ग, किसान कुल मतलब किसान का परिवार, बनिक, व्यापारी, व्यापार करने वाला बनिया और भिखारी तथा भाट। भिखारी उसे जब लोगों के पास खुद का पेट भरने को नहीं है तो बनिए को, भिखारी को भी कौन देगा। तो भिखारी भाट मतलब दूसरों का मनोरंजन करके आश्रयदाता राजाओं के राज्य में रह के या किसी बड़े वर्ग के बड़े वर्ग के पूंजीपति के अंडर में रहकर कार्य करने वाले ये भाट जो उनका मनोरंजन करते थे, ये सब भूखमरी के शिकार हो गए हैं। अब ये कुछ भी करने को तैयार हैं। चाकर, घरेलू नौकर, जब घर के मालिक के पास ही अपना पेट भरने को भोजन नहीं है तो नौकर कहाँ रखेंगे? सो नौकरों की भी छुट्टी हो गई है। तो ये नौकर कुछ भी करने को तैयार हैं। चपल नट नट एक जाति होती है जो खेल तमाशे दिखाकर लोगों का मनोरंजन करते हैं। ये बड़े बड़े जोखिमपूर्ण करतब दिखाते हैं। आप देखते होंगे कि कभी कभी रास्ते में कुछ लोग ऐसे ही आ जाते हैं अपना मतलब सामान आदि लेकर करके। देखते एक तार पर लड़की चल रही होती है, कोई उल्टा लटक रहा होता है, कोई एक पैर पर रस्सी पर चल रहा होता है, किसी के ने अपने सर पे बहुत सारे मटके उठा रखे होते हैं। तो ये आदि कलाबाजियाँ दिखाने का काम इन नटों का होता है। चोर, और एक चीज़ का अर्थ हमने आपको बताया नहीं, चार मतलब दूत, मतलब संदेशवास संदेशवाहक। तो ये इन सब का रोजगार ख़त्म हो गया है, क्योंकि जिन लोगों ने इन लोगों को रोजगार दे रखा था, अपने काम पर लगा रखा था, वे लोग तो खुद ही बेरोजगार हो गए थे। तो आ, ये कुछ अपनी पेट की आग बुझाने के लिए कुछ भी करने को तैयार हैं। चेटकी बाजीगर, जादूगर विभिन्न तरह के जादू दिखाने को तैयार हैं और और मेहनत करके, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करके, थोड़े से थोड़े पैसों के लिए, बहुत थोड़े के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं कि कहीं कोई हमारी कला देखकर प्रसन्न हो जाए और हमें कुछ दे दे, कुछ खाने को दे दे या कुछ पैसे दे दे, जिससे हम अपने पेट की भूख मिटा सकें। तो इसके लिए कुछ भी करने को तैयार हैं। पेट को पढ़त, कोई जो है दिन रात पढ़ रहा है, कला सीख रहा है कि हम पढ़ कर के ऐसा बन जाएंगे, ऐसा कर लेंगे, लोगों को ज्ञान देंगे तो हमें इसके बदले कुछ मिलेगा, हम अपनी पेट की भूख मिटा लेंगे। गुण गढ़त, कोई विविध प्रकार की कलाएं सीख रहा है ताकि हम इसमें सीख कर पारंगत हो जाएं और हमारी ये गरीबी दूर हो जाए। और चढ़त गिरी, कोई पर्वत पर चढ़ रहा है। अटत गहन घन, और कोई घने जंगल में शिकार की खोज में दिन रात भटक रहा है। अखेटकी शिकारी दिन रात घने जंगल में शिकार की खोज में भटक रहा है कि शायद कोई शिकार मिल जाए, हम उसे ही मारकर खाकर अपने पेट की आग बुझा सकें या उसके चमड़े आदि बेच करके कुछ पैसे प्राप्त कर सकें जिससे अपनी पेट की आग बुझा सकें। ऊँचे नीचे कर्म धर्म अधर्म करे। लोग अपने पेट को भरने के लिए छोटे बड़े अनेकों कार्य करते हैं और ऐसे अनेकों कार्य करने के लिए तैयार हैं। धर्म अधर्म करे, क्योंकि वे धर्म और अधर्म का विचार छोड़ चुके हैं। वह वे कुछ भी ऐसा कर्म करने को तैयार हैं जिससे कि उन्हें पेट भरने को भोजन मिल सके। पेट ही को पचत बेचत बेटा बेट की, क्योंकि पेट की आग तो समुद्र की आग से भी भयंकर है। और बेचत बेटा बेट की, पेट को भरने के लिए लोग अपने बच्चों को भी बेचने को तैयार हैं। मतलब अपने बच्चों तक को बेच देते हैं कि शायद इसको बेचकर हमें पेट भर भोजन मिल जाए। पहले के ज़माने में ऐसा होता था, बंधुआ मजदूर होते थे, लोग खरीदते थे, बेगार पे मजदूर खरीद लेते थे और उनसे पूरे जीवन काम कराते थे। तो माँ बाप इतने स्वार्थी हो गए हैं या पेट की आग ने उन्हें इतना अंधा कर दिया है कि वे धर्म, अधर्म, भावनाएँ सबको ताक पर उन्होंने रख दिया है और पेट की आग बुझाने के लिए वे अपने बच्चों तक को बेचने को तैयार हैं। मतलब वो कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी कर्म, कुकर्म कुछ भी करने को तैयार हैं, क्योंकि बच्चों, पेट की आग वास्तव में बहुत बड़ी होती है। इसको बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल होता है। सार, इस संसार में सारे पाप की जड़, सारे कर्म कर्म की जड़ एकमात्र पेट ही है। यदि पेट ना हो तो इतने सारे झंझावात, इतने सारे कर्म ना हो। कवि तुलसीदास जी ने उस स्थिति को उभारते हुए कहा है कि तुलसी बुझाई एक राम घन श्याम ही तो, आग बड़वा गिते बड़ी है आग पेट की। तुलसीदास जी कहते हैं कि अब इस आग को तो एकमात्र श्री राम की कृपा रूपी बादल ही बुझा सकती है कि भगवान का ही भरोसा है। यदि भगवान राम ही चाहें तो इस आग को बुझा सकते हैं, नहीं तो इस संसार में कुछ भी हो सकता है, क्योंकि आग बड़वा गीते बड़ी है पेट आग की। ये जो आग है, ये बड़वा नल से भी बड़ी आग पेट की आग होती है। बेटा, तीन तरह की अग्नि मानी गई है। कौन कौन सी? एक बड़वा नल। बड़वा नल जो पानी में लगने वाली आग होती है। दूसरी है दावा नल जो जंगल में लगने वाली आग होती है। और तीसरी है जठराग्नि जो पेट में लगने वाली अग्नि होती है। जब हमें भूख लगती है तो हमारे पेट में जलन होने लगती है, जठराग्नि होती है। तो कवि तुलसीदास जी कह रहे हैं कि ये समुद्र में लगने वाली मतलब पानी में लगने वाली आग से भी बड़ी है पेट की आग। अब इसे कोई नहीं बुझा सकता। इसे श्री राम की कृपा रूपी जो बादल है, वो जो बरसात है, उसी से आग बुझ सकती है। मतलब कहने का भाव ये है कि यदि भगवान ही कुछ करें, भगवान ही कृपा करें, तभी इस धरती के लोगों का उद्धार हो सकता है। यहाँ पर देखिए, मैं आपको इसका काव्य सौंदर्य बता देती हूँ। छंद क्या है? कवित्त छंद है। और ये किस भी किसान कुल किसान कुल, यहाँ पे क वर्ण की बार बार आवृत्ति हुई है तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। भिखारी भाट में भी भवर्ण की आवृत्ति हुई है दो बार, तो यहाँ पर भी अनुप्रास अलंकार है। और यहाँ पर अलंकार कोई चढ़त बैठ बड़ तुलसी अब बैठ करके आती आती है। और यहाँ घनश्याम में यहाँ पर रूपक अलंकार है। घनश्याम, राम घनश्याम ही तो, क्योंकि यहाँ पर उपमेय उपमेय का आभेद रहित आरोप है, उपमान और उपमेय का, तो यहाँ पर रूपक अलंकार है। और आग बड़वा गीते यहाँ पर व्यतिरेक अलंकार है। तो बच्चों, यहाँ पर इस एक अंश आपका KavitaWali का समाप्त होता है। मैं आपको इससे जुड़े कुछ प्रश्न दे दूँगी, आप उसको भी हल कर लीजिएगा। अगर नहीं आता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।